और फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि ज्योतिष में क्या होता है गोचर और गोचर के अनुसार ग्रहों का फल कैसे जाना जाता है। Transit in astrology. तो फ्रेंड्स, गोचर क्या होता है? गोचर जो होता है वो निरंतर चलने वाला होता है। Transit मतलब निरंतर चलने वाला। जो भी आप दैनिक राशिफल अपना न्यूज़पेपर में देखते हैं वो गोचर ही होता है। गोचर के अपने नियम होते हैं फल खत्म करने के, प्रेडिक्शंस के। हमको पता है कि जो जो Planets हैं वो निरंतर चलते रहते हैं, मूव करते रहते हैं अपनी धुरी पे, और उनकी अपनी एक गति होती है। तो उसके आधार पे वो गति करते रहते हैं अपनी धुरी पे। एक पर्टिकुलर उनका ऑर्बिट होता है, उस पर वो गति करते रहते हैं। इस भ्रमण के दौरान वो एक राशि से दूसरी राशि में जाते हैं और यानी कि एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं और ग्रहों के इस प्रकार से राशि परिवर्तन करने के उपरांत दूसरी राशि में उनकी स्थिति को ही गोचर कहा जाता है। प्रत्येक मैंने कहा प्लैनेट की अपनी गति होती है जिसके अनुसार वे अपनी धुरी पे भ्रमण करते हैं, गति करते हैं। कोई तेज़ चलता है, कोई धीरे चलता है। तो देख लेते हैं, सूर्य शुक्र बुध है जो वो एक माह में अपनी अपना चक्र पूरा करते हैं, यानी कि एक राशि में एक माह रहते हैं। और चंद्र जो है वो सवा दो दिन रहता है एक राशि में, उसके बाद वो दूसरी राशि में चला जाता है। मंगल जो है वो सत्तावन दिन रहता है, उसके बाद वो राशि चेंज कर लेते हैं। गुरु का जो भ्रमण काल होता है वो लगभग एक वर्ष का होता है। राहु केतु का भ्रमण काल जो है डेढ़ वर्ष का होता है और शनि का ढाई वर्ष का होता है, यानी शनि ढाई वर्ष एक राशि में रहते हैं, उसके बाद वो राशि चेंज कर लेते हैं। और राहु केतु जो है वो डेढ़ वर्ष रहते हैं एक राशि में, उसके बाद वो राशि चेंज कर देते कर लेते हैं। सूर्य और जो चंद्र है वो कभी वक्री नहीं होते। राहु केतु सदैव वक्री गति से भ्रमण करते हैं और बाकी जो Planets हैं वो वक्री गति से भी चलते हैं और डायरेक्ट भी चलते हैं। ग्रह एक पर्टिकुलर समय में एक राशि में रहते हैं, बाद में अपनी राशि परिवर्तन कर लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं गोचर के अनुसार ग्रह का फल। जो गोचर में हम ग्रह का फल देखते हैं वो अपनी जो जन्म की राशि होती है, जन्म की राशि का मतलब है जन्म के समय चंद्र जिस राशि में स्थित होते हैं उससे देखते हैं। तो सूर्य जो है वो जन्मकालीन राशि से तीन, छः, दस, ग्यारह भाव में शुभ फल देते हैं, बाकी भावों में अशुभ फल देते हैं। तो हमें ये देखना होगा कि हमारी जन्म की राशि कुंडली में कौन सी है, यानी कि चंद्र कौन सी राशि में बैठा है और उससे जो वर्तमान में सूर्य का गोचर है वो किस राशि में है। अगर वो तीन छः दस ग्यारह राशि में है तो वो शुभ फल देगा। इस तरह से ही जो दैनिक राशिफल है वो निकाला जाता है, जो न्यूज़पेपर में आप देखते हैं। बहुत लोग इसके लिए उत्सुक होते हैं। सबसे पहले न्यूज़पेपर घर में आता है, सबसे पहले वो यही देखते हैं अपना दैनिक राशिफल। चंद्रमा जो है जन्मकालीन राशि से एक, तीन, छः, सात, दस व ग्यारह भाव में शुभ फल देता है, बाकी भावों में अशुभ फल देता है। यानी कि चंद्रमा जब जन्म की राशि में अगर आपका गोचर में जो चंद्रमा है वो आपकी जन्म की राशि में है तो भी शुभ फल देगा। अगर वहाँ से तीसरे, छठवें, सातवें, दसवें, ग्यारहवें भाव में है तो भी फल देगा। अच्छा, इसी तरह से मंगल की स्थिति देखी जाती है। मंगल की वर्तमान स्थिति स्थिति आप पहले देखेंगे गोचर में किस राशि में है। अगर वो आपकी जन्मकालीन राशि से तीन, छः, ग्यारह भाव में होता है तो शुभ फल देता है, बाकी भावों में अशुभ फल देगा। इसी तरह से बुध को देखेंगे, बुध जो है वर्तमान में किस राशि में है। अगर वो आपकी जन्मकालीन राशि से second house, fourth house, sixth house, eighth house, tenth house और इलेवेंथ हाउस में है तो वहाँ पे शुभ फल देगा, बाकी जगह में, बाकी भावों में अशुभ फल देगा। इसी तरह से बृहस्पति का गोचर देखेंगे। बृहस्पति अगर आपकी जन्मकालीन राशि से दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारहवें भाव में है तो शुभ फल देंगे। शुक्र आपकी जन्मकालीन राशि से प्रथम भाव यानी आपकी राशि पर है या फिर उससे दूसरे भाव में है, तीसरे भाव में है, चौथे भाव में है, पांचवें भाव में है, आठवें भाव में है, नौवें भाव में है, ग्यारहवें भाव में है और बारहवें भाव में है तो शुभ फल देते हैं। शुक्र जो है वो सबसे ज़्यादा भाव में शुभ फल देते हैं। शनि का देख लेते हैं। शनि महाराज जो हैं अगर आपकी जन्म जन्मकालीन राशि से तीन, छः, ग्यारहवें भाव में होते हैं तो शुभ फल देते हैं और बाकी भावों में अशुभ फल देते हैं। इसी तरह से जो छाया ग्रह है राहु, उसका भी देखते हैं कि अगर आपकी जन्म का जन्मकालीन राशि से तीन, छः, ग्यारहवें भाव में होता है तो शुभ फल देता है। जो भी मालफिक प्लैनेट्स हैं, जो भी क्रूर क्रूर ग्रह होते हैं वो तीन, छः, ग्यारहवें भाव में शुभ फल देते हैं, बाकी भावों में अशुभ फल देते हैं। इसी तरह से केतु का भी देखा जाता है। केतु अगर आपकी जन्मकालीन राशि से जो है प्रथम भाव में है, सेकंड में है, थर्ड में है, फोर्थ में है, फिफ्थ में है, सेवेंथ में है, नाइन्थ में है और इलेवेंथ में है तो वो शुभ फल देंगे, बाकी भावों में अशुभ फल देंगे। तो फ्रेंड्स ये था गोचर के अनुसार ग्रहों का फल। अगर कुछ समझ में ना आया आप मुझे मैसेज कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you.